तीस साल बाद शनि का राशि परिवर्तन, किस राशि पर होगा, इसका क्या असर, आइए नजर डालते हैं। नमस्कार, आपका स्वागत करती हूं, अभिनंदन करती हूं, नतमस्तक होती हूं, आपको प्रेम करती हूं, कोटि कोटि प्रणाम करती हूं। मैं हूं आपकी अपनी Dr.y Rakhi। हम लगातार शनि पर बात कर रहे हैं और शनि पर बात करना बनता भी है क्योंकि कोई छोटा मोटा परिवर्तन नहीं है और ये कोई दो तीन महीने बाद नहीं हो रहा, तीस साल बाद हो रहा है। मकर राशि के दूसरे चरण में शनि का प्रवेश और मकर राशि वाले होंगे मालामाल, लेकिन कुंभ राशि वालों की बज जाएगी बैंड। अगर आपने किया अहंकार तो मकर राशि वालों आप भी इस सफर में जाओगे डूब। बात मेष राशि की, दसवें स्थान पर शनि आएंगे आपके, करियर अच्छा होगा, लाभ अच्छा होगा, जीवन साथी से तकरार रहेगी और अगर आप किसी भी एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में चल रहे हैं तो उसका पता घर वालों को चल जाएगा और इस वक्त वो टूट जाएगा। अपनी हेल्थ का भी ध्यान रखें। वृषभ राशि की बात की जाए तो बल्ले बल्ले हो रही है, उठिए और डांस करना शुरू कर दीजिए, बहुत ज्यादा फायदा, बहुत ज्यादा फायदा, लेकिन घमंड आपके अंदर आ जाएगा। वाणी पर काबू रखिए क्योंकि कभी ना कभी शनि आपकी राशि में भी आएंगे। अपनी वाणी पर कंट्रोल किया तो पैसा आपसे संभाले नहीं संभलेगा। कहाँ खर्चूं, गाड़ी, घर, बंगला, घोड़ा, हाथी सब खरीद सकते हैं आप। विदेश यात्रा होगी, लेकिन घमंड को अपने सर पर चढ़ने ना दें आप। दसवें भाव में है शनि आपके। मिथुन की अगर बात की जाए तो आठवें भाव में करियर में प्रॉब्लम देता है, नौकरी जा सकती है, नौकरी के अंदर बॉस आपकी बदनामी कर सकता है या आपसे कुछ अनबन हो सकती है। धन खत्म हो जाएगा, शनि देगा नुकसान, औलाद को होगा कष्ट। करें क्या? करें ये कि मैंने वीडियो बना रखी है और पहले ही डाल रखी है कि शनि के दान क्या करें, उन दानों पर ध्यान दें, अपनी वाणी पर कंट्रोल करें और जहां झुकना पड़े बिल्कुल इस तरह से सर झुका दीजिए, माफी मांग लीजिए, अपनी गलती को मान लीजिए और घमंड में और मैं में मत आइए कि आपका बॉस तो जरा सा डांट रहा है और आप गुस्से में नौकरी छोड़कर आए। नौकरी केवल एक व्यक्ति करता है लेकिन पेट उससे दो का भरता है, ये याद रखिएगा। तो आपकी अहम में आकर आप अपने घर वालों को भी नुकसान पहुंचा सकते हैं। कर्क राशि की बात की जाए तो कर्क राशि वालों बहुत आनंद भरा समय है आपके लिए, सातवें भाव में आ रहा है। प्यार में आपके थोड़ी प्रॉब्लम जरूर दिखती है, माँ की तबीयत का ध्यान रखना होगा, लेकिन करियर वाइज अच्छा है। आप थोड़े से डिप्रेशन में आ सकते हैं क्योंकि जरा सी भी तकलीफ को आप बहुत नेगेटिव उसमें ले लेंगे। पूर्णमासी के व्रत रखिए और आपसे कहूंगी खीर का भंडारा कीजिए, आपको काफी अच्छा लगेगा। ऐसे में आपके लिए पवनपुत्र हनुमान की पूजा उत्तम है। सिंह राशि की बात की जाए तो बहुत तकलीफ होगी सिंह राशि वालों को, छठे भाव में आ रहा है, जीवन साथी के साथ ईमानदार रहना होगा। आपका अफेयर आपके ही घर के किसी रिश्ते में चला, चल जाएगा जिसका पता पूरे खानदान को चल जाएगा और उसके बाद आपको वो रिश्ते संभालने बड़े मुश्किल हो जाएंगे, दूर आप रह नहीं पाएंगे, पास आप जा नहीं पाएंगे। पति पत्नी में लड़ाई होगी, पैसा तो बहुत आएगा लेकिन किसी अपने को आप खो देंगे and definitely you will be in extra marital affair in this time. और अगर आपको पता है कि जब दूसरे की पत्नी के साथ चक्कर चले तो शनि क्या करते हैं, ये मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है।
कन्या राशि की पंचम भाव में शनि आपके आ रहे हैं। समय आपके लिए बहुत ही उत्तम और बढ़िया है। आपकी लड़ाई झगड़ा किसी से होने वाला है, उस पर आपको काबू रखना है, वो पड़ोसी भी हो सकता है। पैसा तो आने वाला है पर रिश्ते खत्म होने वाले हैं, खासकर पति पत्नी के रिश्तों पर इसका असर बहुत पहुंचेगा और इतना पहुंचेगा कि आपके तलाक तक ये बात पहुंच सकती है। तो रिश्तों को संभालें। पैसा करना क्या है, मान लीजिए करोड़ों रुपए आपके पास हो और अपना कोई आपके पास बैठकर दो प्यार के बोल बोलने वाला ना हो, तो इस पैसे के कोई मायने नहीं रह जाते। तुला राशि, नया मकान खरीदेंगे आप, कोर्ट कचहरी के केसों से आपको बचना होगा, संभल कर चलना होगा और घर का माहौल थोड़ा अच्छा करना होगा। नशे की इस वक्त आपको आदत पड़ सकती है और खासकर सिगरेट की। शनि आपके तीसरे भाव, तीसरी दृष्टि से छठे भाव पर पड़ेगी, इसलिए आपकी तबीयत का खराब होना और किसी बुरी आदत का लगना तुला राशि वालों इस वक्त आपको संभलना होगा। मन की बात किसी से कहनी होगी, घर में चोरी हो सकती है, संभल कर। वृश्चिक राशि की बात की जाए, माला माल हो जाएंगे आप। साढ़े साती खत्म, पराक्रम शुरू हो जाएगा। आपके पराक्रम आपके काम के फील्ड में, क्षेत्र में, व्यापार में, नौकरी में दिखाई देगा। संतान का ध्यान रखें, अच्छे कर्म करें। आपसे कहूंगी एक बड़े तीर्थ स्थान पर जाएं आप, तो उसके बाद जब लौट कर वापस आएंगे तो सब मंगल मंगल होगा। धनु राशि तीसरे चरण में शनि बहुत धनवान करेंगे, बहुत फायदा मिलेगा। साढ़े साती आपकी जल्दी खत्म हो जाएगी, फायदा ही फायदा है आपको। विवाह हो सकता है, घर बन सकता है, संतान की प्राप्ति हो सकती है, मंगल कार्य हो सकते हैं। जो गया था वो लौट कर वापस आएगा, खासकर सेहत। मकर राशि के बारे में तो मैं स्पेशली बता चुकी हूं मकर और कुंभ के लिए, लेकिन फिर बता देती हूँ। धन का तो बहुत फायदा हो रहा है, जबान में आपके करवाहट आएगी और जबान में करवाहट आते ही सारे रिश्ते आपसे दूर हो जाएंगे। गुस्सा इस वक्त जबरदस्त रहेगा और बिस्तर पकड़ सकते हैं, गाड़ी संभल कर चलाएं। कुंभ राशि साढ़े साती आपकी शुरू होने जा रही है, पहले चरण में जा रही है। अब आपके हवाले वतन साथियों, दोस्तों के साथ भोग विलास बढ़ जाएगा, दोस्तों के साथ बनाकर रखें, शत्रु जबरदस्त बढ़ जाएंगे। आपकी कोई वीडियो भी बना सकता है, आपका कोई अपमान भी कर सकता है। आपको इस वक्त अपनी जबान पर काबू रखना है तो बहुत कुछ पाएंगे, नहीं तो सम्मान समाज में खो देंगे आप। आखिरी राशि मीन राशि, आपके लिए समय बहुत अच्छा है, रुका हुआ पैसा आ जाएगा, रिश्तों में करवाहट ना आने दे। हो सके तो आप बेचैन तकलीफ में रह सकते हैं, हार्ट की थोड़ी प्रॉब्लम आपको हो सकती है। पैसा और व्यापार तो बहुत अच्छा चलेगा, लेकिन अपनों से एक दूरी बनती हुई दिखाई दे रही है, जो आपको मेंटली, क्या होता है ना, कई लोग मेंटली आप खुश नहीं रहेंगे। कई बार आपके जीवन में बहुत पैसा होता है, लेकिन आपके दोस्त आपकी स्ट्रेंथ होते हैं, आपके दोस्त आपकी हिम्मत होते हैं, और जब वो रिश्ते आपसे दूर होने लगते हैं ना, तो पैसा होने के बाद भी आप इंजॉय नहीं कर सकते। तीस साल बाद किस राशि पर क्या असर कर रहे हैं शनिदेव, मैंने आपको बताया, लेकिन इन सबसे भी ऊपर एक महाबात है जिसको आपको समझना है, और वो है आपका कॉन्फिडेंस, और वो है आप। आपको ये समझना होगा अच्छे कर्मों के फल अच्छे देंगे। अभी तक आप ढाई साल में एग्जाम लिख रहे थे, एग्जाम पास हो जाएंगे। आप में से बहुत सारे लोग होंगे जो टूटे हुए होंगे, आप में से बहुत सारे लोग होंगे जो खत्म हो चुके होंगे। मैं तो आपसे सिर्फ एक ही बात कहना चाहूंगी, जिंदगी बहुत खूबसूरत है दोस्त, जैसे कर्म करते हैं वैसा ही फल मिलता है। अभी भी आपसे किसी के प्रति अपमान हो गया है, गलती हो गई है, किसी लड़की को बुरी दृष्टि से देख लिया, किसी की औरत के बारे में उसके पीछे से बात कर ली है, किसी की गॉसिप्स कर दी हैं, तो ये भुगतान केवल आपको ही नहीं भरना होगा, इसे आपके साथ आपके बच्चे और परिवार वाले भी भरेंगे। तो रुक जाओ, थम जाओ, रुक कर आगे बढ़ो, अब भी माफी मांग लो। और कमेंट भी करने हैं तो अच्छे करो। अब यूट्यूब पर ही देख लो, मेरा हो या किसी और का हो, लाइक करने वाले लोगों के साथ डिसलाइक करने वाले लोग भी हैं। भाई तुमसे कोई पैसे ले रहे हैं, तुम डिसलाइक मत करो, वीडियो अच्छी नहीं लगी आगे चलो। तो ये जो डिसलाइक आपने किया था ना, उन सबको सैल्यूट है मेरा, क्योंकि अब आपकी बारी।